नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Piping Enginerz के आज के वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं Piping Colour codes और मार्किंग्स के बारे में। सो दोस्तों Piping Colour Code और मार्किंग आप सब लोग इंडस्ट्री में या प्रोसेस इंडस्ट्री में काम करते हैं या डिज़ाइन करते हैं तो यह बहुत ही ज़रूरी चीज़ है और हमें इन सब के बारे में पता होना चाहिए। सो दोस्तों आज के वीडियो में इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। आगे के वीडियोज़ के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। सो आइए हम बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ और जानते हैं Piping Colour codes के बारे में। सो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमें जानना चाहूँगा या बात करना चाहूँगा Piping Colour Code इंपॉर्टेंट क्यों होते हैं, क्या ज़रूरत है हमें Piping Colour codes की। सो दोस्तों Piping Colour Code जिस तरीके का प्रोसेस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। जैसे जब हम प्रोसेस इंजीनियरिंग करते हैं तो हम अलग-अलग चीज़ों को जोड़ते हैं, तो Piping Colour भी एक इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन होता है कि किस तरीके से हमें pipe को colour करना है ताकि वो एक pipe को दूसरे pipe से प्रोसेस में हम डिफ्रेंशिएट कर सकें। सो, पहला तो दोस्तों इसका काम ये होता है कि वर्कर्स को बता दे बताता है, अवेयर करता है हैजार्डस फ्लो के बारे में कि ये जो फ्लूइड है इसमें इस pipe में हैजार्डस फ्लो जा रहा है या नहीं जा रहा है। सो, इससे Piping Colour Code की मदद से हम ये जानते हैं। नेक्स्ट होता है दोस्तों it is important for standardization purpose of the plant. जब हम plant बनाते हैं तो हम चाहते हैं कि हमारा इन्वेंट्री कम से कम हो, तो उसके लिए हम plant को स्टैंडर्डाइज करते हैं। तो स्टैंडर्डाइजेशन के लिए भी हमारा Piping Colour Code बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एग्जाम्पल ये है कि ऐसा नहीं होगा कि pipe plant के एक कोने में आप वाटर के लिए ग्रीन pipe यूज़ कर रहे हैं तो दूसरे कोने में रेड यूज़ करेंगे। तो स्टैंडर्डाइज रहेगा ताकि किसी को भी दिक्कत ना हो, वो plant के किसी भी कोने में काम कर रहा हो उसे मालूम चल सके कि ग्रीन colour का मतलब वाटर लाइन ही है। नेक्स्ट होता है दोस्तों for correct transportation from warehouse to site. हम लोग pipe को colour करके आधी बार सप्लायर से मंगवाते हैं, वेंडर से मंगवाते हैं, तो अगर हम लोगों को pipe का हम color code मेंशन कर देंगे तो हमारा pipe को वेयर हाउस से ट्रांसपोर्टेशन तक साइट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट होता है दोस्तों piping colour code is also done to mark the fluid flow direction. तो Piping Colour coding एक चीज होता है और मार्किंग अलग चीज होता है। तो हम जब pipe को colour करते हैं तो उस पर मार्क भी करते हैं, pipe का टैग नंबर लिखते हैं, उसमें कौन सा फ्लूइड जा रहा है वो भी लिख देते हैं और उसका फ्लो डायरेक्शन क्या है। तो हमें अगर पता करना है कि मेरा pipe किस तरफ से किस तरफ इसमें फ्लूइड फ्लो कर रहा है, तो यह मार्किंग करने में भी हमारी मदद करता है। नेक्स्ट दोस्तों हम कौन-कौन से Standard हैं जो कि यूज़ करते हैं Piping Colour मार्किंग के लिए, क्योंकि कोई भी plant में हम अपने मन से तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ASME के और NC स्टैंडर्ड्स को ही हम फॉलो करते हैं। तो ASME और NC का NC का 31.1 जो है दोस्तों वो जनरल pipe मार्किंग के लिए यूज़ किया जाता है। इस Standard में सब कुछ बताया हुआ है कि कौन से colour का pipe आपको किस सर्विस के लिए यूज़ करना है, और यह जनरल pipe मार्किंग के लिए वन ऑफ दी मदर स्टैंडर्ड्स है। नेक्स्ट है दोस्तों I R bulletin number one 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 four ammonia refrigeration के लिए जब भी एमोनिया रेफ्रिजरेशन का colour coding करना होता है तो हम ये स्टैंडर्ड यूज करते हैं। एनएफपीए आप जानते हैं फायर फाइटिंग के लिए और हेल्थ और सी और C G A C nine health care facilities में ये दोनों स्टैंडर्ड्स को हम फॉलो करते हैं। सो इन स्टैंडर्ड्स की मदद से ही हम pipe में plant में अलग अलग जगह पे कलरिंग करते हैं और उसको हम स्टैंडर्डाइजेशन करने की कोशिश करते हैं। बढ़ते हैं अगली स्लाइड में दोस्तों। सो, जैसे मैंने आपको बताया था कि ASME का थर्टी वन थर्टीन पॉइंट वन जो है यह स्टैंडर्ड यूज किया जाता है Piping colour codes के लिए। तो इसमें बताया हुआ है दोस्तों कि कौन-कौन से colour का pipe कौन-कौन सी सर्विस को यूज करने में मदद किया जाता है। सो, पहला है दोस्तों येलो विद ब्लैक लेटरिंग। अगर आप कभी भी plant में कोई pipe देखें जिसका रंग येलो है और उसके ऊपर ब्लैक लेटर में लिखा हुआ है, या फिर उसका बेस येलो है और उसमें ब्लैक लेटर में लिखा हुआ है, उसका मतलब है कि इसके अंदर इसके अंदर फ्लेमेबल और ऑक्सीडाइजिंग फ्लूइड और लिक्विड बह रहे हैं। So this could be gasoline, oil and many others. For example nitrogen जैसी गैसेस के लिए हम येलो pipe का यूज करते हैं। सो, अगर आप कहीं पे येलो pipe देखें तो नाइट्रोजन हो सकता है या फिर कोई भी फ्लेमेबल और ऑक्सीडाइजिंग लिक्विड या गैस उस pipe से बह रही होती है, बह सकती है, depending upon plant to plant. Next है दोस्तों green with white lettering. So यह सबसे कॉमन है, आप सभी लोग जानते होंगे। अगर आप ग्रीन colour का pipe कहीं देखेंगे तो उस ग्रीन colour व्हाइट लेटरिंग का मतलब है कि pipe के अंदर पोर्टेबल वाटर जो है वो फ्लो कर रहा होगा। So it can be used for cooling, feeding boilers और even going to drinking foundation fountains और सिंक। तो अगर आप इस तरीके का कभी लाइन देख रहे हैं तो उसके अंदर वाटर ही फ्लो करेगा, मतलब ग्रीन colour का pipe अगर आपने कहीं देखा है। नेक्स्ट है दोस्तों ब्लू विद व्हाइट लेटरिंग। अगर आपने ब्लू colour का pipe कहीं पे देख रहे हैं और उसमें व्हाइट लेटर से लिखा हुआ है तो उस pipe का मतलब है कि उसमें कंप्रेस्ड एयर मूव कर रही है। तो दोस्तों इससे क्लियर हो जाता है कि अगर आप कहीं पे ब्लू colour देखेंगे, ब्लू colour का pipe देखेंगे और उसमें व्हाइट लेटर से कंप्रेस्ड एयर लिखा है, और अगर नहीं भी लिखा है तो आप ब्लू colour का pipe अगर आप देखोगे तो आप जान जाओगे कि इस pipe के अंदर से कंप्रेस्ड एयर मूव हो रहा है। नेक्स्ट होता है दोस्तों red with white lettering. Red with white lettering, red मतलब डेंजर, तो डेंजर कौन सा pipe होता है? Fire fighting. So red with white lettering are used for all fire quenching fluids. So जो भी फायर को बुझाने के लिए फ्लूइड्स फ्लो करते हैं वो रेड लेटर्स में रेड colour के pipe होते हैं और उसमें व्हाइट colour से सर्विस का नाम या टैग नंबर लिखा होता है। नेक्स्ट है दोस्तों orange with black lettering. So अगर ऑरेंज लेबल का मतलब है टॉक्सिक और पॉइजनस और कोरोसिव फ्लूइड्स उसके अंदर से मूव कर रहे होंगे। सो मोस्टली टॉक्सिक फ्लूइड्स अगर बहुत सारे plant में निकलते हैं तो वो हम ऑरेंज लेटर से, ऑरेंज colour के pipe में ब्लैक लेटर से लिख के डेमोन्स्ट्रेट करते हैं और पता रहता है। और जगह जगह पे plant में स्टैंडर्ड मार्किंग्स करी जाती हैं कि इस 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 pipe colour में से ये फ्लूइड फ्लो हो रहा है, इस pipe colour में से ये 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 colour, ये फ्लूइड फ्लो हो रहा है, ताकि किसको भी कोई कंफ्यूजन ना हो और कोई भी एक्सीडेंट या फिर कोई भी डेंजरस सिचुएशन plant में you know उत्पन्न ना हो। नेक्स्ट है दोस्तों, ये कुछ कलर्स तो ASME thirty thirteen point one में फाइनल फ्रीज किए हुए हैं जिनको आप चेंज नहीं कर सकते, तो इन कलर्स को तो आपको एज इट इज फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन अलग-अलग अलग-अलग सिस्टम्स में, जैसे steel plant हो गया, रिफाइनरी हो गया या केमिकल इंडस्ट्री हो गया, तो कुछ-कुछ अलग गैसेस रहती है जो कि इनमें डिफाइन नहीं है। तो उनके लिए कुछ कलर्स को हम लोगों ने ASME thirteen one, thirteen point one में यूजर डिफाइंड रखा हुआ है। यूजर डिफाइंड मतलब आप यूजर हो, plant के मालिक हो, आप उन कलर्स को अपने हिसाब से किसी भी सर्विस में यूज कर सकते हो। सो, दोस्तों यूजर डिफाइंड जो colour है वो है purple with white lettering, white with black lettering, grey with white lettering, black with white lettering. So यह अलग-अलग colour के पाइप्स, मान लो अगर आप पर्पल pipe भी यूज कर सकते हो, व्हाइट व्हाइट pipe भी यूज कर सकते हो, ग्रे भी यूज कर सकते हो और ब्लैक colour का pipe भी यूज कर सकते हो। तो यह आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों कि आप उसके अंदर से कौन सा फ्लूइड ले जाना चाहें। बट आपको मार्किंग वगैरह सब उसी तरीके से करनी पड़ेगी, वो डिफाइन करना पड़ेगा कि इस, इस pipe के अंदर से यह फ्लूइड जा रहा है। तो इससे क्या रहता है कि क्लैरिटी बनी रहती है plant. सो आई होप आपको 13.1 से अलग-अलग pipe के कलर्स के बारे में जानने को मिला होगा और समझ आया होगा। बढ़ते हैं हम अगली स्लाइड की तरफ दोस्तों। यस, सो pipe मार्किंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। आपने pipe को colour तो कर दिया, लेकिन सपोज कीजिए आपने टैग नंबर या सर्विस को इतना छोटा लिखा है कि आप पढ़ ही ना पाए, तो इसके लिए भी ए एन एस आई में स्टैंडर्ड में मेंशन किया हुआ है कि आपको कितना साइज का उसके ऊपर मार्कर लगाना है। ऐसा नहीं है हम अपनी मर्जी से कहीं पे बड़ा लिख देंगे, कहीं पे छोटा लिख देंगे। सो ए एन एस आई में लेटर्स की क्या हाइट रहेगी, उनकी कितनी विड्थ रहेगी, वह ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है। सो pipe डायमीटर अगर आपका 0.7 इंच से 1.3 इंच है, यानी कि 18 से 33 एम एम का pipe है, तो हम क्या कर देंगे उसमें, उसमें हमारा जो लेबल होगा वो 8 इंच उसकी लेंथ होगी, यानी कि 200 एम एम उसकी लेंथ होगी और हाइट उसकी 0.5 इंच होगी। सो यह हम 0.7 से 1.3 इंच के लिए यूज करेंगे। नेक्स्ट इज 1.4 इंच से 2.4 इंच तक, यानी कि 2.5 इंच के pipe तक कैसे करेंगे हम, उसमें क्या होगा कि आठ इंच, 8 इंच ही आपकी लेंथ होगी, मतलब 200 एम एम तक का आपका टैग रहेगा या सर्विस को आप लेंथ में लिख सकते हो, और उसकी जो हाइट रहेगी वो 0.7 इंच रहेगी, यानी कि 19 एम एम हाइट रहेगी। नेक्स्ट आपका 2.5 इंच से 6.7 इंच तक का अगर आपका कोई pipe रहेगा तो उसमें आपके जो लेबल है वो 300 एम एम लेंथ तक होंगे और उनकी जो हाइट होगी वो 32 एम एम हाइट में रहेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर आपका pipe one, one seventy one से टू फिफ्टी फोर एम एम है, यानी कि 6.8 इंच से 10 इंच के बीच में है, तो मेरा जो लेबल है उसकी जो लेंथ रहेगी वो 600 mm रहेगी और उसकी जो हाइट रहेगी वो 64 mm रहेगी। और 10 इंच से बड़े पाइप्स के लिए 10 इंच से बड़े पाइप्स के लिए दोस्तों 800 mm तक का लेंथ हम यूज़ कर सकते हैं और जो लेटरिंग है उसकी जो हाइट रहेगी वो 89 mm रहेगी। सो यह जो स्टैंडर्ड्स हैं, यह जो मार्किंग्स है, आपको इसी तरीके से अपने plant में करने पड़ेंगे, नहीं तो मे बी आपको आपके plant में कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है और एक डेंजरस सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपने आज के वीडियो में pipe colour coding के बारे में सीखा होगा और कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी मिली होगी आप लोगों को। दोस्तों आगे की वीडियोस के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching the video. Thanks a lot.